दोस्तों यह है अंजीर का पौधा और एक गंबले में लगा हुआ है दिखाना इसलिए चाहराओं कि देखिए इसमें बहुत ही बढ़िया तरी सा अंजीर लगे हुए है और इससे पहले कि बंदर लोग इस पौधे के अंजीरों को खा ले उने का आपको इसके बारे में जब भी ये पकते हैं तो पके फ़लों को ही जादा चृदिया तोड़ती है और कच्चे फ़लों को समानता नहीं टेच करती है और कबूतर में है कि फ्रहता आप चोज मारते हैं तो उसमें कभी-कभी अकसमात जो है फल गिर जाते हैं शायद इसमें भी ऐसा हुआ हाँ पर लगा हुआ है अंजीर की प्रापरटी यह है कि इसी को सुखा कर ड्राइब फ्रूट के रूप में बेचा जाता है जी हां यह वही ड्राइब फ्रूट है जो आप एक चेन में बंधा हुआ चेन मतलब रस्ती में बंधी हुई आपने देखी होगी जगए जगए आपको 1100 रुपए किलो बारा सु रुपए किलो मतलब नौसो हजार रुपए से लेके आगे जिस प्रकार की क्वालिटी होगी उस आप से यह वही फूरूट का पौधा है इसमें कई सारी वराइटी आती यह पूना रेड है देखिए यह लाल होने जा रहा है और इसमें डायना आती है एक बहुत ब्राजिलीना आती है ब्राजिल वाली भी वरायटी है वह आपको अच्छी नर्सरी ढूटनी पड़ेंगी जहां से इस तरह की प्लांट मेलेंगे क्योंकि इसमें तरह तरह के आते हैं एक में बहुत बड़े बड़े फल होते हैं परन्तु खाने में बहुत अच सी वराइटी अच्छी है जब आप इस पौधे को घर में लगाए इसमें एक प्रापर्टि aí कि इसको आप किसी भी पॉट में हम कोशिश करते हैं कि पौदों के मिट्टी के पौड में लगाएं लेकिन जब बड़े हो जाते हैं तो बड़ा पौड बहुत भारी हो जाता है उसलिए थोड़ा सा कठिन होता है मिट्टी में लगाना ग्रो बैग में या प्लास्टिक के बैग में लगाना अच्छा लगने लगता है प देखिए इसमें फ्लावर तो दिखाई नहीं देते लेकिन फूल भी नहीं दिखते लेकिन फल इसमें ये गूलर प्रजाती का एक पौधा है और आपको हाड़ी है बहुत ज्यादा मेहनद नहीं करने पड़ती इसमें कभी-कभी मेली बग का प्रकॉफ होता है और था-था मक गमले में लगाने के लिए विवस्था करें इससे आप पाएंगे कि आप घर में ही अंजीर पैदा कर सकते हैं देखिए अंजीर लगे हुए देखने में बहुत अच्छा लगते हैं जितना खाने से आपकी ताकत और दिमाग का विकास नहीं होगा उससे ज्यादा आपको द पत्तियां बिल्कुल चली गई थी ओक फल लगे थे लेकिन अब पत्तियां से फिट पुना से आ गए हैं देखिए इसमें एक प्रपर्टी और भी है जैसे पत्तियां डाले शुरू हुए वैसे इसमें फूटिंग शुरू हुए आती है पत्तियों के साथ चोटे-छोटे इसमें लगना है अब एक छोटा सा लगा हुआ है मैं अब जुका कर नहीं दिखा रहा है अब डाल मेरी तूट जाएगी तो इस प्रकार से यह पौधा इतना अच्छा है कि आपको कम मेंटेनस में यह पौधे से फल भी प्राप्त कर सकते हैं और खुबसूरत भी है देखन हैं और इस तरह के 4-5 पौधे लगा लें तो आपको आपको साल भर यह अंजीर खिलाता रहेगा वह भी ताजे आपको इसको ताजे ही खाएंगे तो आप देखेंगे बहुत मीठे फल होते हैं और वराइटी आप ध्यान रखेंगे देशी वराइटी बहुत मीठी होती ले से रेटनेस आने लगी है अभी यह बिल्कुल रेट हो जाएगा और तो आप देखेंगे कि इसमें बहुत अच्छा स्वाज आता है और बहुत ही स्वास थे वड़ता था है दोस्तों इस पौधे में नीम वायल और फंगी साइट का प्रियोग ही करना पड़ता है और साधा है इसको लगाएं कम में इंटनेस वाला पौधा है आसानी से उग जाता है और आपको जा तकलीप नहीं देखा इसी के साथ हम निवेदन करते हैं कि अगर आपको यह वीडियो ठीक लगे तो आप शेयर लाइक और शब्सक्राइब जरू करें तो बहुत अच्छा होगा धन